नमस्कार किसान भाइयों मैंने डिकम्पोज़र के साथ में गोबर के एक साल पुराने और लगभग एक से दो साल के बीच के पुराने कंडों का इसमें एक बोरे में ही इस प्रकार से भर के और इसमें डाला था और उसका जेबरेलिक एसिड, ह्यूमिक एसिड बनाया था, जिसका कि उपयोग मैं फ़सल में स्प्रे के माध्यम से कर चुका हूँ और उसका मुझे फ़ायदा भी मिला। ऐसा अनुभव रहा मेरा कि उसमें निश्चित तौर पे फ़ायदा मिल रहा है हमें। उसके बाद में जब मैंने उन कंडों को बाहर निकाल के डाला तो वो बोरे में भरे हुए रखे थे। वो जो कंडे हैं उन पर मैंने देखा कि इस प्रकार से, अब ये देखिए, इन गीले कंडों पर ये इस प्रकार से आपको एक बारीक सफ़ेद सफ़ेद फफूंद दिखेगी। ये फफूंद निश्चित तौर पर लाभकारी फफूंद है, हमारे खेती के उपयोग की फफूंद है। ये ट्राइकोडर्मा भी हो सकती है, ये राइजोबियम भी हो सकता है। चूँकि ये डिकम्पोज़र में था तो इसमें किसी हानिकारक फफूंद की ऐसी शंका नहीं है कि होगी। ये हमारी लाभदायक फफूंद है। हम इसका बाद में इन कंडों को निकाल कर और इन्हें हल्की सी नमी जब टूट जाए तो इन्हें बारीक करके और अन्य खाद में मिक्स करके और नमी के समय अगर खेत में उपयोग करें तो मेरा ऐसा मानना है कि हमें अलग से कोई नई फफूंद खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यही लाभदायक फफूंद हमारे लिए राइजोबियम, एजोटोबैक्टर, पीएसबी या ट्राइकोडर्मा जैसी चीज़ों का काम करेगी। तो <clears throat> हम इसका एक लाभ ये भी ले सकते हैं, ऐसा मुझे अनुभव हुआ। ये देखिए, ये जिस पर हमने स्प्रे किया था ये गेहूं है, ये गेहूं लगे हुए हैं पूरे। इसमें ना कोई डीएपी है ना कोई यूरिया है, बस इसी प्रकार से डिकम्पोज़र जीवामृत का उपयोग है। और ये लगभग लगभग अब इसमें बालियां बनना चालू हो गई है और शायद अगले 10-5 दिन में काफ़ी कुछ बालियां दिखने लगेगी। तो हम घर ह्यूमिक एसिड, जिबरेलिक एसिड या इस टाइप से जो हम अन्य आदान खरीदते हैं बाज़ार से, तो घर हम बना सकते हैं। ये पुराने कंडे हमारे दो काम में आ सकते हैं। पहला ह्यूमिक एसिड बनाना, जेबरेलिक एसिड बनाना, उसके लिए कोई अलग विधि नहीं है। उसी डिकम्पोज़र में हम उसे डुबो दें, थोड़ा सा गुड़ का पानी डाल दें और कंडों को भिगोना दें। लगभग <clears throat> पंद्रह दिन जब हम इसे भिगो कर रखते हैं तो पानी अपने आप लाल होके और बढ़िया एक अच्छे तरल जैव खाद का काम करेगा। और उसके बाद में इन कंडों को बाहर निकाल के हम हल्की सी छाँव में रख दें तो इसमें इस प्रकार से फफूंद का निर्माण हो जाएगा, जो हमारे लिए आगे लाभदायक होगी। धन्यवाद।